हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपके सामने लेकर आता हूं आज के दिन की कुछ खास खबरें, कुछ बड़ी चर्चाएं जो आपको UPSC परीक्षा की तैयारी में सहायता कर सकती हैं। तो आज से कुछ समय पहले हम सभी जानते हैं कि भारत के जो विपक्षी दल हैं वो सब एक साथ आए और उन्होंने जो सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी है उसके खिलाफ एक गठबंधन बनाने की घोषणा की। अब यह एक सामान्य राजनीतिक प्रक्रिया है, पार्टियां एक साथ आती हैं, गठबंधन बनाती हैं। इस पूरे मामले में जो एक चुनौतीपूर्ण बात थी, जिस बात को लेकर विवाद हुआ, वो था इनके नाम को लेकर। तो ये जो राजनीतिक दल साथ में आए, इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने अपना नाम रखा INDIA, ठीक है। तो इसका जो पूरा नाम था वो था इंडियन नेशनल, एक सेकंड रुकिए, इसको मैं एक बार ठीक कर लेता हूं। हाँ जी, तो ये जो गठबंधन था, इस गठबंधन का नाम INDIA रखा गया। इसका नाम वास्तविकता में रखा गया Indian National Developmental Inclusive Alliance, INDIA। तो एक चर्चा ये आई कि यार क्या ये अलाउड होना चाहिए, क्या इस बात की अनुमति होनी चाहिए कि कोई भी राजनीतिक दल अपने गठबंधन को का नाम देश के नाम पे ही रख दे, कि क्या ये क्या ये बात ठीक है। इसको लेकर पहले दिन से विवाद चले कि भाई चर्चाएं चली कि क्या ये आ, मामला जो है ये उचित है, क्या ये बात सही है, क्या इसकी अनुमति दी जानी चाहिए। क्योंकि देखिए इस पर यह कहा गया कि मान लीजिए कल को मतलब जो आ, INDIA जो है एक ब्रांड नेम जैसा भी है ना, देश का एक ब्रांड नेम है, तो क्या इसका इस तरह से वही नाम अपने गठबंधन का रख लेना क्या उचित है या नहीं है। तो इस बात को लेकर आलोचनाएं हुई, इस बात को लेकर चर्चाएं हुई। जो केंद्र सरकार ने हाल ही में भारत देश का नाम भारत प्रमोट करने का जो एक तरीका भी अपनाया है, यह भी माना गया कि केंद्र सरकार भारत नाम को भी इसलिए प्रमोट कर रही है ताकि INDIA नाम को वो थोड़ा सा जो है गिरा पाए, उसके बारे में ज्यादा बात ना की जाए, ठीक है। लेकिन अभी क्या हुआ, इस मामले को लेकर एक वकील ने दिल्ली हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की। तो दिल्ली हाईकोर्ट अब इस मामले की सुनवाई कर रही है और 10 अप्रैल को दिल्ली हाईकोर्ट इस पर निर्णय देने वाली है। तो दिल्ली हाईकोर्ट ने आज एक बात कही है और यह मामले का पूरा इसमें कानूनी पक्ष क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि 4 तारीख को हमारे P2I बैच से जुड़ने की भाई आखिरी तारीख है, जो 29 तारीख को शुरू हुआ था। क्लासेस चल रही हैं उसकी, ऐसा मत सोचिएगा कि क्लासेस नहीं चल रही हैं, 4 तारीख को ही जुड़ेंगे। तो आप जितना पहले जुड़ सकते हैं उतना पहले आप जुड़ सकते हैं। 29,999 में आपको ये बैच मिलेगा अगर आप एजे लाइव कोड लगाते हैं।
इसमें आपको रोज तीन घंटे की क्लास मिलेगी, लाइव क्लास मिलेगी तीन घंटे की, मेंटोरशिप मिलेगी, नोट्स मिलेंगे, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, उनका इवैल्यूएशन मिलेगा, आपको जो है प्रीलिम्स और मेंस दोनों की टेस्ट सीरीज मिलेगी, आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे और साथ के साथ अट्ठारह किताबें जो जो StudyIQ की है वो आपको मिलेंगी और आपको जो है ये किताबें हार्ड कॉपी में मिलेंगी, आपके घर पहुंचेंगी। और इसके अलावा जो है अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपको हम दिल्ली बुलाएंगे, अपने सानिध्य में अपने साथ रखेंगे और वहां पे आप जो है आपका रहना खाना पढ़ना सब इसी फीस के अंतर्गत होगा। तो एजे लाइव कोड लगाकर आप आज ही इस बैच से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। चलिए अब एक बार जल्दी से ndtv.com के उस आर्टिकल पर ही चलते हैं जो इस बारे में बात करता है। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने आज क्या कहा है, यह आपको जैसा मैंने बताया यह चर्चा आमतौर पर चलती रही है कि भाई क्या यह बात उचित है कि अपोजिशन के अलायंस का नाम जो है INDIA रखा जाए, क्या इस बात की अनुमति उनको होनी चाहिए या फिर नहीं। तो जैसा कि आपको मैंने बताया कि अपोजिशन का जो अलायंस है उसका नाम क्या रखा गया है, उसका नाम रखा गया है Indian National Developmental Inclusive Alliance. तो नाम ऐसा रखा गया I N D I A कि इसके शॉर्ट फॉर्म जो होती है, एक्रोनिम जो होता है वो आपका INDIA बन जाता है। ठीक है, तो इस मामले को लेकर एक पीआईएल दाखिल की गई कि भाई एक जनहित याचिका दायर की गई कि यार ये तो भारत का नाम है और इस नाम का ये इसमें क्या है, कई सारे कानूनों के उल्लंघन की बात की गई। एक तो जैसे ये एक ब्रांड नेम है, भारत का नाम जो है वो एक ब्रांड नेम है। तो ये अब जैसे मान लीजिए कहीं बहुत जगह देश के बहुत सारे संस्थान ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हम टीम INDIA हैं। जैसे भारतीय क्रिकेट टीम भी अगर खेलती है तो आमतौर पे उसको भी हम टीम INDIA के नाम से रेफर करते हैं। तो क्या ऐसे में यह बात सही नहीं है कि अगर कोई आगे बोलेगा कि हम टीम INDIA हैं तो राजनीतिक तौर पर ऐसा माना जा सकता है कि वो विपक्षी दलों के साथ जुड़ा हुआ है, या कोई एनआरआई जो है दुनिया भर में कहीं पर भी भारतीय जब अच्छा काम करते हैं तो हम उनको INDIA, ब्रांड INDIA के नाम से जोड़ते हैं। तो ये जो है इसमें क्या ऐसा नहीं माना जाएगा कि ये ब्रांड INDIA जो है विपक्षी दलों के साथ जुड़ा हुआ है? अगर कल को मान लीजिए लोकसभा चुनाव होते हैं और ये INDIA गठबंधन चुनाव हार जाता है तो क्या ऐसा नहीं माना जाएगा कहीं न्यूज छपेगी INDIA लॉस्ट द इलेक्शन, तो कहीं एक इस प्रकार का विचार नहीं जाएगा कि भारत देश जो है वो हार गया है किसी चुनाव को, क्या यह संदेश नहीं जाएगा? तो यह ब्रांड नेम का दुरुपयोग, पहला मुद्दा जो इसमें है वो ये है कि भाई इसमें ब्रांड नेम के दुरुपयोग होने के आसार हैं। यह बात क्लियर है? तो इस आधार पर यह जो है यहां पर एक, एक ही याचिका दायर की गई थी। तो दिल्ली हाईकोर्ट में यह एक याचिका चल रही है। अब दिल्ली हाईकोर्ट ने इस मामले में क्या किया, दिल्ली हाईकोर्ट ने अब इसमें पक्ष और विपक्ष दोनों को एक आखिरी मौका दिया है कि अगर आपको इस मामले में कुछ भी कहना है तो आप कह दीजिए। दस अप्रैल को हम जहां तक है इस मामले को सुलझा देंगे, इसमें अपना आखिरी निर्णय देंगे। यह बात दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है और कहा है कि अगर किसी को कोई इसमें आखिरी बात कहनी है, कोई तर्क आपके पास है तो वो तर्क आप दे सकते हैं। यह बात दिल्ली हाईकोर्ट ने यहां पर कही है। ठीक है, यह बात क्लियर हो गई आपको, यह बात स्पष्ट हो गई। तो दिल्ली हाईकोर्ट ने यह एक चीज यहां पर कही है। तो अब देखिए इसमें क्या है, इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि राजनैतिक दलों के नाम रखने पर तो नियम बने हुए हैं। जैसे भारत में अगर मैं आपको बताऊं तो राजनैतिक दल जो है उनके उनका जो नाम होता है उसको लेकर एक नियम है, आप यहां पर देख सकते हैं। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट जो है आपका, वही ये कहता है कि राजनैतिक दलों के नाम जो है वो देश हित में होने चाहिए, उनके नाम ऐसे नहीं होने चाहिए जो देश का धार्मिक सद्भाव बिगाड़ें, देश की संरचना को खराब करें। मतलब कुछ नियम हैं राजनैतिक दलों के नाम पर। तो दिल्ली हाईकोर्ट ने उच्च न्यायालय से, माफ कीजिएगा, दिल्ली हाईकोर्ट ने निर्वाचन आयोग से यह पूछा कि भाई आपका इस मामले में क्या मत है। ठीक है, जैसे ही आपको मैंने बताया, राजनैतिक दल अगर अपना नाम कुछ ऐसा रखे, हालांकि कई सारे राजनैतिक दल ऐसे हैं जिनके नाम में INDIA शब्द आता है, आप ये देख सकते हैं, जैसे ऑल INDIA तृणमूल कांग्रेस है ना, ऑल INDIA तृणमूल कांग्रेस, इसमें नाम में आपका तृण, जो तृणमूल कांग्रेस का वास्तविक नाम ऑल INDIA तृणमूल कांग्रेस है, उसके नाम में INDIA शब्द आता है। अगर आप देखेंगे तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ INDIA है ना, यह भी हम जानते हैं कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ INDIA, तो इसके नाम में भी आप देखेंगे नाम में आपका INDIA शब्द आता है। तो यह चीज जो है इस पे पार्टियों के नाम में इस तरह से INDIA शब्द का उपयोग करने पर भारत में कोई पाबंदी अभी तक नहीं है कि पार्टियां जो हैं अपने नाम में भारत शब्द का, INDIA शब्द का प्रयोग कर सकती हैं। ठीक है, ये बात जो है ये बात सही है। लेकिन क्या अब तो इसके अलावा अभी जो निर्वाचन आयोग ने यहां पर यह किया गया है कि भाई निर्वाचन आयोग को यह अधिकार दिया गया है कि अगर उसे किसी पार्टी का नाम नियमों के विपरीत लगे तो वो उसको रिजेक्ट कर सकता है। जैसे मान लीजिए कोई एग्जिस्टिंग पार्टी है, कोई एग्जिस्टिंग पार्टी है, कोई पार्टी पहले से है, और अगर मान लीजिए कोई एकदम वैसा ही नाम रख ले, जैसे एक पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, मैं कल को अपनी एक नई पार्टी खोल दूं और मैं उसका नाम रख दूं भारत जनता पार्टी, भाई मैं कह सकता हूं कि मैं अपनी पार्टी का नाम भारत जनता पार्टी रख दूंगा। तो यह माना जाता है कि मैं फिर एक बड़ी पार्टी के नाम के साथ कंफ्यूजन पैदा करना चाहता हूं और निर्वाचन आयोग मेरे नाम को ठुकरा सकता है कि यह नाम हम अलाउ नहीं करेंगे, यह किसी पार्टी से मिलता जुलता नाम है, ये, ये इसकी अनुमति नहीं दी जाएगी। ठीक है, तो ऐसे तो निर्वाचन आयोग ने क्या कहा दिल्ली हाईकोर्ट में कि जो भी इस तरह के नियम हैं वो राजनीतिक दलों पर लागू होते हैं। तो निर्वाचन आयोग ने कहा कि सर गठबंधन पर कोई नियम है ही नहीं, गठबंधन तो है भाई, गठबंधन को तो निर्वाचन आयोग पहचानता नहीं ना, गठबंधन तो क्या है, एक अरेंजमेंट है कि चलिए हम लोग साथ मिलकर काम करते हैं। गठबंधन कोई औपचारिक तौर पर गठबंधन कोई इलेक्शन कमीशन के साथ रजिस्टर तो होता नहीं है, राजनीतिक पार्टियां इलेक्शन कमीशन के साथ रजिस्टर होती हैं, गठबंधन तो रजिस्टर भी नहीं होता। तो निर्वाचन आयोग ने यह कहा कि सर गठबंधन पे तो हम क्या कर सकते हैं, गठबंधन पे तो कोई नियम ही नहीं है, और अगर कोई नियम नहीं है तो अगर हम इस पे कोई कार्रवाई भी करें तो क्या करें, हम इस पर कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि गठबंधन पर, गठबंधन को तो ईसी पहचानता नहीं है ना, गठबंधन को तो रजिस्टर कराने की कोई आवश्यकता किसी भी तरह से आपके यहां नहीं है। ठीक है, तो भारत में जो है इस प्रकार के एम्बलेम्स को लेकर जो आपके बहुत सारे कानून हैं, जैसे भारत के यहां आप देखेंगे कि संविधान के अनुच्छेद वन में देश का नाम परिभाषित है। अनुच्छेद वन में देश का नाम जो है वो दिया गया है, INDIA और भारत, ये चीज आपके अनुच्छेद वन में दी गई है। इसके अलावा आपका एम्बलेम एंड नेम्स, जो आपका एम्बलेम एंड नेम्स एक्ट है, ये क्या कहता है? ये कहता है कि भाई किसी भी 1950 का एकदम शुरुआती अधिनियम है, ये क्या कहता है, किसी भी राष्ट्रीय चिन्ह का आप दुरुपयोग नहीं कर सकते। आप किसी भी राष्ट्रीय चिन्ह का दुरुपयोग नहीं कर सकते। जैसे आप ये नहीं कह सकते कि भारत का झंडा ही हमारी पार्टी का सिंबल है, आप ये नहीं कह सकते ना, आप उससे मिलता जुलता बना सकते हो, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि भारत का झंडा ही हमारा सिंबल है, भारत का झंडा ही हमारी पार्टी का झंडा है, ये आप नहीं कह सकते। अगर आपको आपकी पार्टी का झंडा बनाना है तो आपको भारत के झंडे से कुछ अलग करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इसमें भी इस प्रकार की भी चीजें जो है ये यहां पर स्पष्ट है कि यार इसमें भी पार्टी का नाम रखा जा सकता है कि नहीं, इसको अभी तय नहीं किया गया है, लेकिन आप जो है इसको संकेत के तौर पे ले सकते हैं कि मे बी इसको बैन किया जा सकता है। इसके अलावा भारत में जो ट्रेडमार्क एक्ट है, जो आपको मैंने बताया, जो क्या करता है कि भाई कोई भी अगर कोई ट्रेडमार्क है, जो भारत में ट्रेडमार्क के लिए कानून बनाया गया है, ट्रेडमार्क अधिनियम 1999, वो भी किसी एग्जिस्टिंग ब्रांड के नाम को उपयोग करने पर प्रतिबंध लगाता है। और जैसा मैंने आपको बताया कि INDIA एक देश का नाम नहीं, एक ब्रांड का भी नाम है। तो यार ये ब्रांड जो है अगर हम अंतर्राष्ट्रीय तरीके से कहीं प्रयोग होता है तो इसको लेकर जो है ये एक चिंताजनक स्थिति भी बन सकती है कि लोग कंफ्यूज करेंगे कि ये ब्रांड जो है ये वास्तविकता में एक राजनीतिक गठबंधन है या फिर ये पूरे देश का प्रतिनिधित्व कर रहा है, इसको लेके ये मामला यहां पर उलझ सकता है, ठीक है। इसके अलावा जैसा आपको मैंने बताया रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट, आपका जन प्रतिनिधित्व कानून जो है, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम जो आपका रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट जो है, जो आपका 1951 का अधिनियम है, उसको लेकर भी इसके तहत आप क्या कर सकते हो, पार्टी के नाम पर तो रोक लगा सकते हो, लेकिन गठबंधन इसमें कवर होगा या नहीं यह स्पष्ट नहीं है। तो कुल मिला के ये एक बड़ा एक इंटरेस्टिंग मामला है, इसमें इसमें कोई शक नहीं है कि इसको लेकर कोई स्पष्ट कानून है नहीं। और अब यह मामला जो है दिल्ली हाईकोर्ट में गया है, दिल्ली हाईकोर्ट इसकी सुनवाई करेगा 10 तारीख को, और मुझे कोई शक नहीं है कि इसमें निर्णय कुछ भी आए आखिरकार सुप्रीम कोर्ट भी जाएगा ही जाएगा। जिस पक्ष के जिस पक्ष के खिलाफ ये निर्णय जाएगा वो वो पार्टी सुप्रीम कोर्ट भी इसको लेकर जाएगी ही जाएगी, इस बात की भी पर्याप्त संभावना है। तो अपने आप में देखना पड़ेगा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग एक न्यूज होने वाली है कि दिल्ली हाईकोर्ट जो है इसमें कौन सा स्टैंड लेता है, किस दिशा में अपना निर्णय सुनाता है। तो इसमें जो भी निर्णय होगा, जो भी चीज हमको पता चलेगी, वो मैं आपको समय रहते बताऊंगा। 10 तारीख का हमको इंतजार करना पड़ेगा, एक काफी इंटरेस्टिंग निर्णय हमारे सामने आने वाला है, ठीक है। चलिए तो अभी के लिए इतना ही। जाते जाते मैं आपको एक बार फिर बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है उससे जुड़ने की लास्ट डेट है 4 तारीख। अब उसमें 18 किताबों का जो StudyIQ का सेट है वो भी इंक्लूडेड है। एजे लाइव कोड लगा के आप उनतीस हजार नौ सौ।
निन्यानवे में जुड़ सकते हो। टाइम बाउंड तरीके से अपने सिलेबस की सर्वश्रेष्ठ तैयारी करने का यह तरीका है। तो आज ही एजे लाइव कोड लगा के हमारी वेबसाइट या ऐप पर इससे जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को व्यवस्थित कीजिए। इस सेशन से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।